उडिसा विधानसबा चुनाफ में इस बार भाजपा को प्रचंड बहुमत मिला है। भाजपा के 147 सीटों वाली विधानसबा में 78 सीटे मिली हैं। यहाँ पिछली बार BJP सरकार बना रही है। इसके लिए भाजपा के शेश नेत्रतों ने मध्रप्रदेश के तीन नेताओं को बड़ी जिम्मेदारी सौपी। उन्होंने ततकाल उडिसा पहुचकर सरकार बनाने की प्रक्रिया पूरी करने के आदेश दिये। मध्रप्रदेश के मंत्री विश्वास सारंग नव निर्वाचत भोपाल सांसा दालोक शर्मा और वाजपा नेता लोकेंद्र पाराशर को यह एहम जिम्मेदारी दी गई है। यह तीनों भोपाल से आज यह उडिसा रवाना हो रहे हैं। नियाला कमाननी ततकाल प्रभाव से उडिसा पहुचकर सरकार गठन में भूमी का निभाने को कहा है। यह तीनों नेता सरकार गठन से लेकर श्रपत ग्वेहन समारों तक एहम भूमी का निभाएं।